हेलो गर्ल्स एक यहां पे बहुत जरूरी बात है जो मैं आप लोगों को बता दूँ यह कुछ बचे हैं जो बहुत ज़र दिक्कत होती है और वो लोग पूछ बहुत सवाल कर रही हैं तो मैं उनका एक आंसर देने आई हूँ मैंने अभी अभी देखा यह बहुत सारी लड़ हैं तो देखिए पहली बात कि मैं आपको बता दूँ कि वहाँ पे सारी साथ टीचर्स आपको इंग्लिश में ही पढ़ाएंगे वहाँ यदी आप यह सोच रहे हो कि हींदी में पढ़ाएंगे नहीं क्योंकि मैं M.Sc. जब बीयो टेक्नलोजी मैं ने की मैंने क्लासे जॉइ तो सब कुछ वहाँ पे English में है। Hindi में नहीं पढ़ाया जाता है। मैं अपने डिपार्टमेंट की बात करूँ तो मुझे तो वहाँ पे English में ही पढ़ाया जाता था और मैं English में ही पढ़ती हूँ, मतलब पढ़ाई की है मैंने। और उनके लिए यह बहुत वो लोग अगर यह सोच रही हों कि हम पढ़ नहीं पाएंगे ऐसा कुछ नहीं होता है आप सब कुछ कर सकते हैं जीवन में और रही बात मेरी की मैंने कैसे किया तो मैं आपको पता हूँ मैं 10th UP Board से हूँ और मैं 12th UP Board से हूँ और मेरा BSC, MSC मेरा full to English medium है तो मुझे कभी दिकत नहीं हुई है और मैं BSC Biotech की Topper हूँ और MSC में मेरे 73, 70 और 75 से नहीं आया ठीक है तो इसकी बात आप बिल्कुल भी यह गलत मतलब छोड दीजे कि कहां English और कहां Hindi सब common है मतलब common in the sense कि कुछ भी नहीं है Teachers English में पढ़ा है या Hindi में कोई फर्क नहीं पढ़ता है ठीक है तो बिल्कुल घबराईए मत वहां पे English में पढ़ाते हैं कोई बात में आप पढ़िएगा मैंने भी तो पढ़ा है और मेरे बहुत अच्छे मांग सहा है हर बार ठीक है मेरे चारों से मिस्टर अच्छे गए ह प्लस मेरे ठीकовых सहुई है मैं रहे यार में यूपी बोर्ट से हूं ठीक है ए और में जितनी भी पढ़ाई की है मैंने मेडिकल टिप्लॉमा किया मैंने CPMT की कोचिंग मैंने साब इंग्लिष में कीर है और आज भी मैं जो भी पढ़ती हूं मैं आधि पढ़ इंग्लिष मे अच्छे से आपको वो प्रोजक्टर पर पढ़ाएंगे ठीक है और बहुत अच्छी उनिवर्स्टी है पढ़ाई भी बहुत अच्छी आपको अच्छे से समझ में आएगी जी हाँ वहाँ पर मैंने कहा ना सब बहुत अच्छे टीचर्स हैं बहुत ज्यादा एग से इंग्लिश में ही बढ़ाते हैं यहां तक मेरा है एक दो वर्ड तो हर को ही हिंदी में बोलता है लेकिन पढ़ाना प्रोपर व्य में इंग्लिश में बढ़ाना यह वहा इंग्लिश में पढ़ाया जाता है जी हां, इंग्लिश में ही पढ़ाया जाता है, और मुझे तो ऐसा कोई बड़ा इशू नहीं लगता कि इंग्लिश में पढ़ना इतना टाफ एंडो, बहुत ऐजी है, तो आप सब कुछ कर सकते हैं, मैंने भी तो पढ़ाया, बीएसी में मैंने तीनो साल मतलब टॉप किया और मेरे बहुत अच्छे मार्स हैं मतलब ठीक है टॉप करना आप समझ सकते हैं और MSC में भी मेरे बहुत अच्छे मार्स हैं मेडिकल डिप्लॉमा में, in fact, मेरे 80% थे तो बेबी, you can do everything, ठीक है जो छोटी हैं इतने घबराईये मत आप सब कुछ कर सकती हैं यह तो पढ़ाई है, सोचे अभी से आप डर जाएंगी तो आगे क्या करेंगी तो मेरे आप से यही कहना है, बिल्कुल भी घबराईये मत और जो छोटी बच्चियां या चोटी लड़कियां होती हैं वो होस्टिल से बाहर जा सकती हैं, कहीं भी भून सकती हैं किसी पर कोई रोक टोक नहीं है, बस आपको वनस्थली से बाहर तमी जाना है जब आपके पास गेट पास होगा, आप घर जाएंगी या फिर आप शुट्टी लेंगी किसी कारणवर्श तो मेरी बेस्ट विशिज आप लोगों के साथ हैं अच्छे से पढ़िएगा, और जिनके एडमिशन्स मैं कह रही हूँ ना आपके पास यही काल लेटर होना चाहिए आपको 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 के लिए वरना फिर अगर आपको बनस्थली में अगर आप रह जाते हो तो फिर आप अगली साल ही ले पाओगे ठीक है तो ये कॉल लेटर खोना मत अगर आपने ये कॉल लेटर खो दिया तो आपका एडमिशन नहीं होगा किसी भी कीमत पर फिर चाहें आप कुछ भी कर लेना सारे सारे जुगार लगा लेना कुछ भी नहीं होगा अगर आपके पास ये कॉल लेटर नहीं है इसलिए अगर आप कहीं भी कितने भी एंट्रेंस की तयारी कर रहे हों देखिए मैंने मैं आपको बताओं अभी में पस एक सवाल आया उन्होंने में तो यहीं सवाल किया है मेरा भूए दीदीटी मेरा मेरा हो गया है, But Icion came on the option fee submit मेरा मेरा ओर लोगने दाज मेरा email का मेरा दे रहे हूं मैं भीहा था था मेरा BGU, JNU, INDRपरेश्थbey, RN ІPN वैली एंपर यूणिवेस्टी संड़ डिन खाई मेरा 1 वानस्थली में भीहा था. तो मैं किसी कारण वर्ष मेरा एक्सिडेंट हो गया था जून में, जब मैं BST का 3rd year का final का paper दे रहे थी, उसी दिन मेरा एक्सिडेंट हो गया था 29 जून को, और 29 जून को ही मुझे जाना था वरनस्थली, तो इससे पहले मैंने सोचा था कि मैं इंद्रप्रस उनिवर्स्टी स टे फॉरंसिक साइंस में मैं अडमिशन लोगी, फीस भी सब सम्मेट हो गई थी, लेकिन वहां पर कुछ दंगा हुआ था, तो मैंने नहीं लिया, जे एन्यू मैंने इसलिए सलेक्ट नहीं किया, वहां पर जो होता है, वो सब को पता है, इसलिए नहीं लिया था, ठीक है, बहुत लेट तक उसके एडमिशन होने थे, तो नहीं लिया कि क्या पता रहे जाओं, कहीं नहीं हो, फिर ऐसा वाला डर भी लगता है, जब तक एडमिशन नहीं होता, सेम मेरे साथ भी था, तो मैंने सोचा है, मेरे पास अभी एडमिशन का एक चांस है, कि मैं जो मेरे हाथ मैं उस चीज को पहले क्यों ना कैच करूं, ठीक है, कि मैं उसको कभी नहीं छोड़ती, जो में पास है, तो मैंने का अभी देखो, भी एडमिशन का लटका पड़ा है, अभी बहुत टाइम है इसमें, जे एडमिशन में मुझे लेना नहीं है, इंडिप्रेस में लेना था, फोरेंसिक साइंस मेरा मुझे पसंद था, ठीक है, तो उसमें मेरा हूँ, उसमें वो गया, वहाँ पे लड़ाई जगडा हुआ, तो वो कैंसल हो गई, फीस भी सब सम्मिट हो गया था, तो वहाँ का मैंने छोड़ दिया, फीस मेरी रिटर्न हो गई, मैं वहाँ से चली भहिया बी गए थे मेरे साथ, अद्मिशन कराने मीरा, और भहिया के दोस्त भी थे, उसके बाद में जब घर पे थी, तो मेरे पास कॉल लेटर मेरे हाथ में ही था, वो था ही मेरे पास, ठीक है, वर सली बस में एक डर था कि मैं नहीं जाना, मुझे नहीं जाना, बिल्कुल मेरा अदमिशन की देट निकल गई थी, मेरे पास पस कॉल लटर था, मैं डेली फोन करती थी, पता करती थी कि अदमिशन हो जाए गा नहीं हो जाए गा नो, वहां पे ऐसे कुछ पता नहीं चला, फिर मैंने डारेक्ट गई में गाड़ी से, मतलब घरवालों के साथ गई थी, सब कुछ लेके गई थी, सब कुछ लेके गई थी, मतलब सब कुछ एकदम पफिक तरीके से लेके गई थी, कुछ भी मुझे वहां पे कमी ना पड़े, जब मैं अदमिशन लू तो, वहां पे क्या था, पहुँचे, कॉल लटर था ही मेरे पास, उन्होंने का आपका कॉल ल अदमिशन आपके नहीं होता है, और आपके पास वनस्थली का आया हुआ का लटर है, तो आपका अदमिशन हो जाएगा, फिर ना, जिन लोगों ने अदमिशन नहीं लिया, उनके लिए जो लेट से आ रहे थी, कि हमारा एक्सिडेंट हो गया था, हम किसी कारण वर्ष नही कि बहुत लंबी लाइन लगी ती, जो मेरी तरह भी थी, बट यह है कि फिर उन्होंने उस पे हम से वो लिखवाया कि हम किस वज़ह से हमारा एडमिशन हम नहीं आई, उस दिन जिसन एडमिशन होना था, और फिर उन्होंने साइन किया, तब एडमिशन मेरी शुरू हुई, कम से कम दो तीन घंटे में मेरा एडमिशन हो गया, प्रोसेस बहुत लंबी होती है एडमिशन की, और मैं आपको यह बटा दू, फोटो से लेकर सावी कॉल, सब कुछ मतलब सावी स्टिक, सब कुछ लेके जाना, कुछ भी वहाँ पर आपको मांगना ना पड़े, तब ही आ करके एक दम, प्लस आपका जो वहाँ पर जो गार्जन बनेंगे ना, उनके साइन भी बहुत जगा होंगे, और मैं एक बात और बता दूँ, जिनके साइन, मतलब आपको अगर छुट्टी चाहिए और जो आपके घर पे अविलेबल रहे हर वक्त, कि आपको कभी भी छुट पर छुट्टी के नीचे साइन कर दें, तो उन ही के साइन कराईएगा वहाँ पर वही जाएंगे आपके साथ, ठीक है, क्योंकि हर बार जब आपको छुट्टी चाहिए होगी ना, वो एप्लिकेशन भेजेंगे, उनके साइन वहाँ पर होना मस्ट है, उस लीव पर, जो आ आपके हर लीव एप्लिकेशन पर छुट्टी पर आपके साइन कर सकें, कि आपके अगर पापा बाहर रहते हैं, भाहिया बाहर रहते हैं, वो आपको छुट्टी की लीव नहीं भेज सकते, तो उनको बिल्कुल भी उनके साइन मत कराईएगा, जो घर में हर वक्त रहते हैं आपकी मम्मी हो, आपकी बुऊजी हो, आपकी बैहन हो, उनको ले जाएगए, उनहीं के साइन होने चाहिए. तयाकि वो आपको जब भी भी छुट्टी चाहिए, तो वो application भरें, बोस्ट कर दें, अपने साइन कर दें. क्योंकि वह एप्लिकेशन परस्तली में आएगी उससे आप गेट पास बनवाएंगे गेट पास जब बनेगा तो साइन मैच होंगे किसने आपको साइन करके भेजे हैं ठीक है तो ये बहुत ही बड़ी बात है तो मेरे तो मामा थे और मामा ही मेरे साथ गए थे मामा और भाया ए में से तो कॉलेजक विए अपनी एक साथ और अपना आपको आपको साइन करफे है और घर से चली यह बात करते हैं और यह में कोई बड़ी की नहीं लग है मैंने पहल सन आइन और मेरे तो बहुत अच्छे मार्सक्राइए है ठीक है तो डोंट वरी गर्स सब हो जाता है कुछ भी इतना टफ नहीं होता है जितना आप तो सोच रही है मुझे तो नहीं